वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? आप सबका मेरे channel Cook with kulsome में फिर से स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं Gobi ki paratha. तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें आटा ले लेना है, उसमें अजवाइन, कसूरी मेथी और मैंने काला जीरा ले लिया है। तो उसको अच्छे से गूंद लेंगे। गूंद लेने के बाद मुझे यहाँ पर डालना है जीरा और जीरे धनिया की पाउडर, हरी मिर्ची और साथ में कसा हुआ अदरक और प्याज डालेंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा मसाला ऐड करेंगे। थोड़ी देर इसको मैंने भून लिया। उसके बाद मैंने यहाँ और भुना हुआ जीरा पाउडर, लाल मिर्ची के पाउडर आधा चम्मच के करीब डाला है मैंने, और थोड़ी सी धनिया पाउडर भी डाली है। और डालेंगे हम इसमें थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर, जो कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर है वो डालेंगे तो एक कलर अच्छा है, क्योंकि हल्दी इसमें यूज़ नहीं करेंगे। तो अब patta gobi जो मैंने बारीक कूट के लिया था उसको डाल दिया है। इसको डालने के बाद हमें अच्छे से इसकी भुनाई करना है, लेकिन हाई फ्लेम पे करना है, लो फ्लेम में बिल्कुल नहीं करना है। इससे क्या होता है कि इसमें पानी आ जाएगा तो फिर हमारी जो पराठा है वो बिल्कुल अच्छी नहीं बनेगी। तो मैंने थोड़ा सा नमक भी ऐड किया है, उसको अच्छे से मिला लेंगे। और उसके बाद आप देख सकते हैं हमारी जो गोभी है वो बिल्कुल पक के तैयार है। तो थोड़ा सा अनियन मैंने इसमें डाल दिया है ताकि खाने में अच्छा लगे, और थोड़ा सा हरा धनिया जो इसकी टेस्ट को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देती है। तो इसको थोड़ी देर के लिए भूनेंगे, उसके बाद हम इसको ठंडा कर लेंगे। तो बस हमारा जो जो फीलिंग है वो बनकर बिल्कुल तैयार है और हमारे आटा भी बिल्कुल सेट हो चुका है। तो ये बिल्कुल नरम हो चुका है। आटा हमें बहुत ज़्यादा सख्त नहीं लेना है, हमें इसको नरम सा डो आटा लेना है ताकि हमारा जो डो है वो अच्छे परफेक्ट बने और हमारे पराठा जो है वो फटे नहीं। तो मैंने लोइया तोड़ ली है, अब इसको हमें बेलना है। तो इसके लिए मैंने ले लिया चकला और बेलन। तो अब शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं एक लोई ले लूँगी और उसको अच्छे से इस तरह से मसल लेना है। उसके बाद हम इसको जो है थोड़ा सा बेल लेंगे। हाथ से भी कर सकते, कटोरी बना करके भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं बेल के डालती हूँ। तो इस थोड़ा सा बेल लेना है। उसके बाद हमें इसमें जो है अपना फीलिंग्स भरना है। देख सकते हैं मैंने भर भर के फीलिंग्स डाली है ताकि खाने में बहुत ज़्यादा टेस्ट आए। तो आप अपने लोई अपने जितनी भी बड़े लोई है उसके लिए उसके हिसाब से आप डालिए, ज़रूरी नहीं कि मेरे जैसे बहुत ज़्यादा डालिए। तो इसको हम बेल लेंगे अच्छे से और बहुत प्यार से बेलना है। हाँ, बहुत ज़्यादा ज़ोर लगा कर मत बेलिएगा वरना ये फट के सारे बाहर आ जाएंगे। तो इसे बहुत धीरे से और हल्के हाथ से बेलना है हमें और बहुत ही प्यार से बेलना है। अब हम इसको डाल देंगे तवे पे। तो तवा मैंने गरम कर लिया था तो उसमें तवा में डाल दिया। अब इसको हम अच्छे से फ्राई करेंगे।
तो एक साइड मैंने सेक लिया है तो उसमें मैं लगाऊंगी घी। आप ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, घी का भी कर सकते हैं, जिसको जो अच्छा लगे वो उसी से बना सकते हैं। घी है तो घी में बनाइए, बहुत ज़्यादा टेस्ट आएगा, वरना आप ऑयल में भी बना सकते हैं। तो दूसरी साइड में भी मैं घी लगा लूँगी। तो लगाने के बाद इसको मैं अलट पलट करके अच्छे से सीखना है ताकि इसमें जो कलर है ना, गोल्डन कलर, वो पूरे पराठे में आ जाए और हर तरह से ये इवनली सिक जाए। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ रहा है पराठे में। तो इससे जितना अच्छा कलर आएगा और जितने अच्छे से सीखेंगे ना, ये खाने में उतनी ही अच्छी लगती है। तो इसको चारों तरफ से दबाना है, लेकिन बहुत ज़ोर से नहीं, हल्का हल्का दबाना है हमें। तो हमारे पराठा लगभग बन कर तैयार हैं। तो इसको हम निकालेंगे। इसी तरह से हम सारे पराठे भी इसी तरह से हम बना लेंगे। तो एक एक करके हम अपने बाकी पराठे को भी इसी तरह से बनाएंगे। तो इसी तरह से पहले जैसे हमें इसको लोई, इसको बेलना है, हल्का बेलना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, मोटा ही रखना है, हल्का बेलना है। उसके बाद इसमें हमें मिश्रण डालने हैं। उसके बाद इसको अच्छे से टाइटली क्लोज़ करना है। उसके बाद हाथ से चपटा कर ले आप, थोड़ा सा फ्लैट कर ले, उसके बाद आप इसको अच्छे से बेलें। अगर कोई चाहे तो कटोरी बना करके भी इसमें डाल सकते हैं, मैंने पहले बताया है, कटोरी बना कर भी डाल सकते हैं, जिसको जैसा सुविधा हो उस, उसी तरह से बनाइए। तो इसको भी हम उसी तरह से अच्छे से सेक लेंगे। इसको आप दोपहर के खाने में, सुबह के नाश्ते में, बच्चों के टिफ़िन में भी डाल सकते हैं। सबको बहुत पसंद आता है और काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। तो मैं आपको कट करके दिखाऊंगी। इसके अंदर आप देख सकते हैं फीलिंग्स जो हमने भरी है वो चारों तरफ से अच्छे से चारों तरफ चला गया है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो आप इस तरह से बनाइए और खाइए। मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए आपको कैसा लगा। और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।